हेलो फ्रेंड्स, somya's kitchen में आपका स्वागत।
आज बना रहे हैं नमकीन, बहुत ही tasty बनती है और होली पर जैसे कोई भी त्यौहार होते हैं उस पर आप पहले से बना करके रख सकते हैं। तो मैंने ये सामान लिया, इसके लिए लिए हैं मुरमुरे, चने की दाल, मखाने, ये चिड़वा यानी कि पोहा, किशमिश, काजू, मूंगफली और बादाम। आप अपने पसंद की चीज़ें ले सकते हैं। अगर आप इसमें से कुछ चीज़ें ज़्यादा करना चाहते हैं वो ज़्यादा कर सकते हैं, जो चीज़ कम करना चाहते हैं वो कम कर सकते हैं, या कोई चीज़ नहीं डालना चाहते वो ना डालें। तो मैं दो कढ़ाई रख रही हूँ क्योंकि जल्दी से ये भुन जाएगा। मैं तल करके नहीं बना रही हूँ, हल्का सा भून करके बना रही हूँ। तो मैंने वन teaspoon के करीब घी डाला एक कढ़ाई में और मुरमुरे डाल दिए। ये करीब तीन कप मुरमुरे हैं। मुरमुरे को हल्का सा भूनना है तो हल्की सी हल्दी डाल देंगे जिससे कि साथ ही साथ कलर आ जाएगा, बहुत ही अच्छे बनते हैं। आप चाहे तो इनको तल भी सकते हैं, लेकिन तलने में क्या होता है ना, बहुत सारा ऑयल भर जाता है। तो मैं ये घी में बना रही हूँ, बिल्कुल चुटकी भर हल्दी डाल देंगे और इस तरीके से हल्दी को भी मिक्स करते जाएंगे। काफ़ी समय क्या होता है कि हम लोग बाद में हल्दी डालते हैं छौंक लगा करके, तो मैं साथ ही साथ ही हल्दी डाल देती हूँ, तो बहुत ही tasty नमकीन बन करके तैयार हो जाती है। तो जैसे टाइम लगता है ना चीज़ों को भूनने में, इसलिए एक कढ़ाई में मैंने मूंगफली भून रही हूँ। तो मूंगफली के लिए भी मैंने थोड़ा सा घी डाला है, वन teaspoon के करीब। घी बहुत कम कम डाला है और दोनों को चीज़ों को चलाते हुए पकाना है, तो फटाफट फटाफट चलाते हुए पकाएंगे और गैस को एकदम स्लो रखेंगे जिससे कि सभी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से भुने और जले नहीं कोई भी चीज़। तो बीच-बीच में कभी इस कढ़ाई में कभी उस कढ़ाई में इस तरीके से चलाते हुए पकाएंगे। मुरमुरे को भुनने में करीब आठ मिनट लगे थे और इस तरीके से मुरमुरे भुन गए हैं। मुरमुरे को एक परात में निकाल लेंगे, बड़े भगोने में निकाल लेंगे जिससे कि अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर सकें। या मुरमुरे भुनने के बाद थोड़ा सा घी फिर डाला है। अब इसमें मखाने भून रही हूँ। मखाने भी मैंने करीब तीन कप लिए हैं। हल्की सी हल्दी डाली है जिससे कि हल्दी भी अच्छी तरीके से साथ के साथ भुन जाएगी और कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। मूंगफली भुनने में भी टाइम लगता है थोड़ा सा, दस से बारह मिनट लग जाते हैं आराम से। एकदम स्लो हीट पर मूंगफली भुनती है, जब चटर पटर की आवाज़ आने लगती है ना, तब मूंगफली को एक प्लेट में निकाल लेंगे। मतलब जिसमें मुरमुरे वगैरह निकाल रही हूँ मैं, साथ ही साथ सभी चीज़ें एक साथ ही मिक्स करती जा रही हूँ। तो बहुत ही अच्छी नमकीन, बहुत ही healthy, बहुत ही हाइजीनिक तरीके से अपने घर पे आप तैयार कर सकते हैं। और आधा घंटा पूरा लगा था मुझे दोनों चीज़ों को, दोनों कढ़ाइयों में सभी चीज़ों को भूनने में। अब मैंने काजू डाल दिए हैं। काजू को भी एकदम स्लो हीट पर भूनेंगे। अगर कभी गैस तेज़ लगती है तो दो मिनट के लिए बंद करके फिर से गैस को चला दें, क्योंकि काजू सबसे जल्दी भुनते हैं, बहुत जल्दी कलर आता है काजू के ऊपर, इसलिए तो काजू के लिए बहुत ही स्लो गैस होनी चाहिए। और अगर तेज़ लगता है तो फिर आप काजू को गैस बंद करके भी हल्का सा भून सकते हैं, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म होती है ना, तो इसलिए बहुत ही आसानी से काजू भुन जाते हैं। काजू भी भुन गए हैं। अब थोड़ा सा घी फिर से डाला है मैंने, तो वन teaspoon या one and the half teaspoon, इससे ज़्यादा घी किसी में भी नहीं डाला है मैंने हर बार।
और अब बादाम को भून लेंगे। बादाम को भुनने में करीब पाँच से छः मिनट लग जाते हैं और मखाने को भुनने में करीब पंद्रह मिनट लगते हैं। अच्छी तरीके से जब मखाने भुन जाएँगे, इस तरीके से हाथ से क्रिस्पी कर मतलब जब क्रिस्पी हो जाते हैं ना मखाने हैं, मुरमुरे हैं तो हाथ से मैश करके देख ले, अगर एकदम मैश हो रहा है तो यानी कि मुरमुरे, मखाने सब भुन चुके। मखाने को भी प्लेट में कर लिया है। अब मैंने थोड़ा सा घी फिर से डाला है और बिल्कुल चुटकी भर हल्दी डाली है। अब मैंने इसमें डेढ़ कप पोहा डाला है। पोहे को मैंने डेढ़ कप लिया है। आप चाहें तो पोहे को तल सकते हैं। तलने के बाद पोहा एकदम फूल जाता है और भूनने के बाद पोहा फूलता नहीं है, बस क्रिस्पी होता है। तो इस तरीके से अब मैंने काजू को क्या था, पूरा काजू था ना तो उसको हाफ हाफ पीस में कर लिया है। इस तरीके से आप चाहें तो ना करें, आप चाहें तो कर सकते हैं। अब बादाम भी भुन गई हैं, बादाम को भी परात में कर लेंगे। बहुत ही यमी नमकीन तैयार होती है। आप इसको पहले से तैयार करके रख सकते हैं। किसी भी त्यौहार के ऊपर आप इसको पहले से तैयार करके रख सकते हैं या गिफ्ट में भी अगर आपको कहीं ले जानी है तो डिब्बे के अंदर भर करके गिफ्ट पैक भी बना सकते हैं। बहुत ही healthy है, टेस्टी है, हाइजीनिक तरीके से घर में बनी हुई है। बादाम निकालने के बाद उसी कढ़ाई में मैंने किशमिश डाल दी है और किशमिश को जो उसमें डंडी लगी होती है ना तो वो निकाल दी थी, फिर भी एक में लगी रह गई। अगर आपके भी किशमिश में डंडी लगी हुई है तो उनको सबको निकाल दें और बीच बीच में सभी चीज़ों को चलाते हुए पकाएँगे। सबसे जल्दी मतलब काजू भुनने के बाद सबसे जल्दी किशमिश भुनती है तो किशमिश को भी चलाते हुए ही पकाना है, फटाफट एकदम स्लो गैस पर ही चलाना है। तो और दोनों ही चीज़ों को मैं एकदम स्लो गैस पर चला रही हूँ। आप देख सकते हैं किशमिश भी एकदम कितनी अच्छी तरीके से भुन गई हैं, एकदम फूल गई हैं, किशमिश गोल गोल हो गई हैं। अब किशमिश भी भुन करके तैयार हो गई हैं, किशमिश को भी परात में निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी नमकीन बन रही है। अब इसमें चने की दाल डाल देती हूँ। मैंने घी बिल्कुल भी नहीं डाला है, जो किशमिश का बचा हुआ घी था उसी में डाल दी है चने की दाल को। ये जो खिल्ला चना आता है ना वो है। पोहा भी भुन गया है, हाथ से इस तरीके से मैश करके देख लें आप, एकदम क्रिस्प हो रहा है, एकदम चूरा चूरा हो जा रहा है। अब इसको भी परात में ही कर लेंगे। ये देखिए अब जो खिल्ला चना था मतलब उसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। और ये देखिए खिल्ला चना भी भुन गया, हल्का सा ज़्यादा भुन गया है क्योंकि कुछ काम आ गया था बीच में। और अब मसाला तैयार कर लेंगे। इसमें वन टेबल स्पून चाट मसाला डाला है, one and the half teaspoon नमक डाला है और one and the half table spoon पिसी हुई चीनी डाली है। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मैं लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद इसको छान लेंगे, जिससे कि जो नमक की गुठली होती है या चीनी की गुठली होती है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएँगी। तो एक साथ बिल्कुल मसाला मिलेगा। कोई भी मसाला आप नमकीन वगैरह में डालते हैं तो अलग-अलग, जैसे नम, नमक अलग डालें या चीनी अलग डालें, तो एक साथ पहले मिला के डालेंगे तो एक साथ ही मसाला नमकीन में मिलेगा। ये मैंने करी पत्ता लिया है और लाल मिर्च है। अब इसका छौंक लगाएँगे एक। तो कढ़ाई रखेंगे गैस पे, जो रखी हुई कढ़ाई है उसी में वन teaspoon घी डालेंगे, लाल मिर्च डाल देंगे अब इसमें करी पत्ता भी डाल देंगे साथ के साथ। मैंने डंडी समेत डाला है, डंडी को बाद में हटा देंगे। अच्छे से भून लेंगे। एकदम बहुत ही अच्छी तरीके से करी पत्ता और मिर्च फूल जाती हैं। करी पत्ता एकदम क्रिस्पी हो जाता है और मिर्च एकदम फूल जाती हैं। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। छौंक को भी परात में डाल देंगे और जो डंडियाँ हैं करी पत्ते की उनको निकाल देंगे इस तरीके से। अब इसमें डालेंगे मसाला। तो मसाला अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे। तो मैं पहले आधा मसाला डालूँगी और आधा मसाला डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी, क्योंकि एक साथ मसाला डालने से क्या होता है, कभी-कभी ज़्यादा भी हो जाता है मसाला, फिर दिक्कत होगी। तो पहले आधा डालें, फिर उसके बाद टेस्ट कर लें, अगर ज़रूरत लगती है तो पूरा डाल दें और नहीं तो जितना डाला है उतना ही ठीक है। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद मुझे मसाला थोड़ा सा कम लगा था तो मैंने पूरा मसाला डाल दिया है। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। आप इसमें खटाई डालना चाहते हैं, भुना हुआ जीरा डालना चाहते हैं या लाल मिर्च पाउडर डालना चाहते हैं या पेरी पेरी मसाला जो आजकल की नमकीन चलने लगी है बहुत तरीके की, वो डालना चाहते हैं, तो अपनी पसंद का कोई भी मसाला आप इसमें डाल करके बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी नमकीन बन करके तैयार होती है और काफ़ी सारी नमकीन बन करके तैयार हो जाती है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ।